सात सवाल और जीने का सार, seven questions of highly aware people. श्रृंखला के इस भाग में आइए जानें चौथा सवाल।
चौथा सवाल क्या है? How am आई, मैं कैसा हूँ? How am आई, कुछ क्षण पहले, कुछ साल बाद। अब इस सवाल को सुना, अब इसका एप्लीकेशन सुनो। मैं कैसा हूँ कुछ क्षण पहले, कुछ साल बाद। अभी आप बैठे हो, बहुत शांत हो, खुश बैठे हो, और फोन बजता है, आप उठाते हो, सामने वाले ने कुछ कहा, ये काम तुम्हारा नहीं होने वाला। रखने के बाद आपकी हालत कैसी होती है? उस वक्त ये सवाल पूछना है। कुछ क्षण पहले मैं कैसा था? पर्सन बैठा है, अचानक भूतकाल का कोई विचार आ गया, फलां पर्सन ने ना ऐसा किया था मेरे साथ, क्या हो गया उस वक्त? हालत खराब हो गई। लोगों को ऐसे बीच-बीच में थॉट अटैक आते रहते हैं, इसको बोलते हैं थॉट अटैक। एक हार्ट अटैक होती है ना जैसे, और कई बार हार्ट अटैक का कारण थॉट अटैक होता है। तब ये सवाल है पूछना। क्या सवाल है ये कि कुछ क्षण पहले मैं कैसा था, बहुत मजे में था, इतना शांत था, ये सिर्फ न्यूज़ मिला नहीं कि मैं इतना विचलित हो गया, अब इधर उधर दौड़ रहा हूँ, फिर रहा हूँ, क्या करूँ क्या करूँ, इमोशंस जाग गए हैं, सारे इमोशंस। कितनी पीड़ा है उस वक्त। उस वक्त सवाल पूछना है, कुछ क्षण पहले मैं कैसा था, तो मैं कितना शांत था। ये एग्जैक्टली हुआ क्या इस बीच के पीरियड में? सिर्फ एक थॉट आया, दुनिया में कोई परिवर्तन आया? दुनिया वैसी की वैसी है, सब वैसे ही चल रहा है। ये एक पल में क्या हुआ, इसमें आया विचार, और उस विचार ने सब हिला दिया। क्या मैं उस अवस्था को वापस नहीं प्राप्त कर सकता? कुछ क्षण पहले मैं जैसा था, क्या मैं वैसा नहीं बन सकता? कौन रोक रहा है मुझे वहां जाने में? मेरे अलावा कौन है जो रोक सकता है? कोई नहीं है। आप ही निर्णय लेने वाले हो। कुछ क्षण पहले जैसा मैं था, मैं वैसा फिर से बन सकता हूं, क्योंकि सिर्फ एक विचार है, बीच में एक विचार जिसने सब हिला दिया। तो आपको पूर्व अवस्था में आने के लिए ये सवाल मदद करेगा। पूर्व अवस्था, कैसे सवाल पूछें, और उसमें क्या पूछा गया? कुछ क्षण पहले, कुछ साल बाद, यानी आपसे खुद से पूछेंगे कुछ साल बाद मैं क्या सोचूंगा इस घटना के बारे में, कुछ साल बाद मैं इस घटना के बारे में क्या सोचूंगा। सोचकर देखो आपकी पुरानी घटना है, आज कैसे देखते हैं आप उनको? अरे कुछ था नहीं, मैंने खामा का इतना टेंशन लिया। पुरानी घटनाओं के लिए, अनेक घटनाओं के लिए यही बोलते हो ना, इतना टेंशन वाली बात नहीं थी, मगर मैंने बहुत दिल पे ले लिया। मगर ये आज कह रहे हो, उस वक्त क्यों नहीं कहा, उस वक्त क्यों नहीं कहा? तो ये सीखना, ये ज्ञान का कार्य है। जो तुम कुछ साल बाद कहोगे वो अभी कहो, जो तुम कुछ साल बाद कहोगे वो अभी कहो, जो पार्ट टू में कहोगे वो अभी कहो। मृत्यु के बाद लोग जो कहते हैं, क्या कहते हैं? कितना मैंने टेंशन लिया था जिसकी जरूरत भी नहीं थी, इतना मैंने टेंशन लिया। पृथ्वी पर छोटी सी विजिट थी मेरी, छोटे से काल की विजिट थी, उसमें मैंने कितना टेंशन ले लिया, इतना करने की जरूरत ही नहीं थी। तो वो तब कहने वाले हो ना, अभी कहो। ये अभी कहना सीखो, यानी घटनाओं में उसी वक्त ही कहो। जली हुई चपाती मिली आपको, तो कुछ साल के बाद क्या कहोगे इसके बारे में? अभी तो बहुत गुस्सा आ रहा है, कुछ साल बाद क्या कहोगे? अरे कुछ भी नहीं है, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये जो है कला, जो आप कुछ साल बाद कहने वाले हो, अभी कहना सीखो। और पूछो कुछ क्षण पहले मैं कौन सी आवाज, उसको फील करो। कुछ क्षण पहले कैसे थे ना, उसको फील करना है। उस विचलित अवस्था में आप उसको फील करोगे तो तुरंत आप थॉट अटक से निकल आओगे। ये सवाल आपको मदद करेगा। वंडर जो लोग इस्तेमाल कर रहे हैं वो बताते हैं कि ये सवाल पूछने से कमाल हो गया है, हम खुद को इमोशन से डिटैच कर पाते हैं। इमोशन क्या आता है? इमोशन आता है मतलब वो पेइंग गेस्ट है। जब भी आपको इमोशन आया ना, समझना ये पेइंग गेस्ट है, थोड़ी देर रहकर जाएगा, भाड़े पर आया, आपके हृदय में रहना चाहता है, थोड़ी देर ऐसा हेवी हेवी फील होगा आपको, भारी भारी, मगर फिर वो टाटा करके जाता है। पेइंग गेस्ट है, पेइंग गेस्ट है मतलब भाड़ा किसको मिलना चाहिए? आपको। मगर ज्ञान नहीं है तो उल्टा होता है, वो उल्टा भाड़ा लेकर जाता है। एक तो आपके दिल में रहता है, ऊपर से भाड़ा लेकर जाता है।
ये कहाँ की समझदारी? तो कहो तुम पेइंग गेस्ट हो, भाड़ा देकर जाओ। भाड़ा क्या है? आत्मविश्वास, प्रज्ञा, कन्विक्शन कि ये मेरे साथ नहीं है, ये शरीर के साथ है, ये मेरे साथ नहीं है। ये कन्विक्शन बढ़े, आपकी दृढ़ता बढ़े, पक्का हो, पक्का। तो ये पेमेंट है, ये पेमेंट लो हर इमोशन से। जो भी आपको इमोशन आएंगे ना, सबसे पेमेंट लेना सीखो, वरना अज्ञान में हम निकाल के दे देते। अरे थोड़ा तो सोचो, थोड़ा तो सजग हो जाओ, थोड़ा तो सवाल पूछो, पेइंग गेस्ट कौन? थोड़ा तो खुद से सवाल पूछते। तो सवाल क्या पूछना है? कुछ क्षण पहले मैं कैसा था, कुछ साल बाद इस घटना को कैसे देखूंगा। कुछ साल बाद, कुछ साल बाद कहूंगा अरे तो अच्छा ही हुआ। तभी तो ऐसा कहते हैं ना, अच्छा हुआ उधर से शिफ्ट हो गया, वो कंपनी मैंने छोड़ दी, अभी कितना अच्छा हो गया है, वो मोहल्ला छूट गया, कितना अच्छा हो गया अभी। मैं जब छूट रहा था तब क्या हो रहा था? तब तो बहुत टेंशन परेशानी थी। तभी कहना अच्छा हो रहा है, आ जाएगा सामने, कैसे अच्छा हो रहा है वो आ जाएगा सामने, मगर अच्छा ही हो रहा है, इससे बढ़िया कुछ हो नहीं सकता। अब दुख में कोई ऐसा कहे इससे बढ़िया कुछ हो नहीं सकता, उसके लिए साहस चाहिए, ज्ञान चाहिए, उसके लिए आज्ञा में रहने की तैयारी चाहिए, उसके लिए आप जो आदत डाल रहे हो सवाल पूछने की, ये चाहिए। क्योंकि ये आदत पड़ गई, रिजल्ट आ गई, फिर पृथ्वी का जीवन आप आनंदित जीवन जीने वाले हो, निस्वार्थ जीवन जीने वाले हो, आज़ाद जीवन जीने वाले हो, तालमेल के साथ, एकात्मता के साथ। तो ये चौथा सवाल पूछना है। कुछ लोगों को कहा जाता है कि क्या करो, जब भी आपको कोई समस्या आए ना, तो एक कागज़ पर लिखो वो समस्या, उसके साथ कौन से विचार आ रहे हैं वो विचार भी लिखो, और क्या फील हो रहा है वो भी लिखो। फिर एक ड्रॉअर में डाल दो, कबर्ड के एक ड्रॉअर में डाल दो। ऐसे रोज जो जो समस्या आती है ना आपको, समस्या लिखो, उसके साथ आने वाले विचार लिखो, और क्या फील हो रहा है वो लिखो, और ड्रॉअर में डाल दो कबर्ड के। फिर साल के बाद निकाल के देखो, साल के बाद ही देखना, बीच में मत देखना। सब, सब चिट्ठियां निकालो, एक एक पढ़ के हंसने वाले हो, अरे क्या फील हो रहा था तभी, अरे क्या सोच रहा था मैं तभी, <laughs> कुछ था ही नहीं वैसा, कितना टेंशन ले रहा था मैं।
अगर कोई ऐसा साल भर करेगा, बाद में बोलेगा छोड़ो क्या मैं बार बार वही करते रहता हूँ गलती, होश आ गया कि बाद में तो यही कहने वाला हूँ तो अभी क्यों ना कहूँ, बाद में तो यही कहने वाला हूँ ना, तो अभी क्यों नहीं कह सकता। तो ये ज्ञान की शक्ति है जो आपसे ये बुलवाती है, क्योंकि जो बोलोगे वो क्रिएट होने लगता है। जो तुम डिस्क्राइब करते हो प्रिस्क्राइब हो जाता है, जो वर्णन करते हो वजूद में आता है, जो वर्णन करते हो वजूद में आता है। सब अच्छा हो रहा है, अच्छा होने लगता है। तो लोगों को ये नियम मालूम नहीं है, इसलिए वो उल्टा बोलते रहते, नेगेटिव बोलते रहते हैं। तो उसको सवाल पूछना है, कुछ क्षण पहले, कुछ साल बाद, how am I, how am I. तो ये सवाल आपको पूछना है चौथे सवाल में।
सात सवाल और जीने का सार, seven questions of highly aware people. इस श्रृंखला के अगले वीडियो में हम जानेंगे समृद्धि का रहस्य क्या है। Sirshree द्वारा दिया गया यह संदेश tejgyan का केवल परिचय मात्र है, tejgyan नहीं। tejgyan Sirshree महा आसमानी परम ज्ञान शिविर में प्रदान करते हैं। इसका असली आनंद आप शिविर में भाग लेकर ले सकते हैं।